नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आपने बहुत वीडियो के अंदर देखा होगा कि यहाँ पर जो DOB होती है तो वहाँ पर क्या करते हैं कि एक आपका जो mov है वो लगा देते हैं, ये mov, और एक आपका जो फ्यूज़ रेजिस्टेंस है उसको लगा देते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि DOB की जो लाइफ होती है वो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार महीने की होती है। और अगर तीन से चार महीने की DOB में अगर आप mov और एक रेजिस्टेंस को लगाओगे तो दोस्तों उसका कोई भी बेनिफिट नहीं है। ये चीज़ आपको, आप मेरे को जो है कमेंट में भी बताना कि अगर DOB आपको भी पता है कि दो से चार महीने चलेगी, उसके बाद ये ख़राब हो जाती है, क्योंकि इसकी लाइफ बहुत कम होती है। और जो हमारी अल्ट्रा DOB होती है उसकी लाइफ थोड़ी ज़्यादा होती है। उसके अंदर आप जो आपकी अल्ट्रा DOB है उसके अंदर आपको एक बार चाहे तो ये आपका mov और रेजिस्टेंस को लगा सकते हो, लेकिन जो आपकी नॉर्मल DOB आती है उसके अंदर लगाने का इसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत वीडियो के अंदर देखा है वहाँ पर mov और रेजिस्टेंस को लगा के दिखाया जाता है और उसमें बताया जाता है कि इसको जो है प्रोटेक्शन मिलेगा। लेकिन दोस्तों प्रोटेक्शन का उसके अंदर आपको कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि जब दो से तीन महीने के अंदर ये ख़राब हो जाएगी तो हमारा प्रोटेक्शन किसी काम का नहीं रहेगा। यहाँ पर देखिए हमारे इतने सारे ड्राइवर होते हैं, इसके अंदर हमें mov और फ्यूज़ रेजिस्टेंस इसलिए मिलता है क्योंकि दोस्तों इनकी जो लाइफ होती है वो तीन से चार साल पाँच साल की होती है, लेकिन इसके अंदर इसलिए लगाया जाता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी देखिए डी हमारा mov लगा हुआ है, फिर रेजिस्टेंस लगा हुआ है। mov की पहचान कैसे होगी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अगर mov आपको DOB के अंदर लगाना है तो उसकी पहचान होगी जो हमारा डाइबोर्ड है, अगर डाइबोर्ड से आगे लगा हुआ है तो वो mov जो है वो हमारा हाई वोल्टेज का होगा। ये हमेशा याद रखें, जो mov डाइबोर्ड से आगे लगा हुआ है वो हमारा हाई वोल्टेज का होगा, वो हमें यहाँ नहीं लगाना है। हमें लगाना है वो वाला mov जो हमारा डाइबोर्ड से पहले लगा हुआ है, जैसे कि एसी लाइन से जैसे ही चालू हुई वहाँ पर लगा हुआ है। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये वाला जो mov है इसे बहुत से भाई we are V D R भी बोलते हैं और mov भी बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है मैं आपको देखिए पास से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ पर ये देखिए, अब देखिए ये हमारा mov लगा हुआ है और यहाँ पर देखिए जैसे एसी लाइन हमारा चालू हुआ, ये देखिए एसी लाइन चालू हुआ और देखिए एसी लाइन पे ही लगा हुआ है, तो ये हमारा mov जो है एसी के अंदर काम कर जाएगा। और अगर ये डाइबोर्ड से आगे लगा हुआ होता तो ये हाई वोल्टेज होता, मतलब कि अगर यहाँ पर ये ढाई सौ या तीन सौ वोल्टेज पे काम करेगा तो डीसी पे ये चार सौ से साढ़े चार सौ वोल्टेज पे काम करेगा, क्योंकि डीसी वोल्टेज जैसी आगे होती है वो ज़्यादा हो जाती है।
अगर आपको हमेशा MOV लेना है तो आपको जो है एसी लाइन वाला लेना है। और फ्यूज़ रेजिस्टेंस आप इन DOB के अंदर, इसके अंदर सर्किट के अंदर सबके अंदर लगी हुई होती है, जो हमारा MCPCB के सर्किट होते हैं सब में लगी होती है। तो मेरा दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद यही है कि मैंने बहुत वीडियो के अंदर देखा है कि वहाँ पर जो है MOV को और रजिस्टेंस को लगा दिया जाता है, लेकिन दोस्तों इसकी लाइफ ही बहुत कम होती है, तो इसके अंदर लगाने का कोई बेनिफिट नहीं है। हाँ, अगर आपके पास कोई अल्ट्रा DOB है तो आप लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप फिर भी इसके अंदर लगाना चाहते हैं तो मैं आपको लगाना बता देता हूँ कि इसके अंदर किस तरीके से लगाते हैं और कैसे ये काम करेगा। अब देखिए मैंने यहाँ पर एसी लाइन ली और देखिए मैं इस DOB को आपको जो है जला के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमारी जैसे कि ये हमारी DOB जल रही है अब, ठीक है। और आप ज़रा थोड़ा सावधानी से करें, मैंने ये जो ये एसी लाइन है ये सीरीज के अंदर ली है। अब देखिए ये जैसे कि हमारा ये MOV है, ये मैंने MOV को निकाल लिया और एक मैं फ्यूज़ रेजिस्टेंस निकाल लेता हूँ। ये देखिए, ये हमने फ्यूज़ रेजिस्टेंस निकाल लिया। तो अब हम इसको लगाएंगे कैसे? जो हमारा MOV है वो तो हमारा दोनों एसी लाइन पे ही लग जाएगा, जो हमारा एसी लाइन होता है। ये देखिए, जो हमारा एसी लाइन है उस पर देखिए MOV इस तरीके से लग जाएगा। ये देखिए, ये एसी लाइन पे हमारा MOV लग गया। और दूसरा ये है हमारा, ये हो गया हमारा फ्यूज़ रेजिस्टेंस। इसको आप किसी भी लाइन पे लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है आप इसके अंदर लाइन को चेक करोगे, जहाँ पर आपका मन करे दोनों लाइन पे से किसी में भी। अब देखिए ये जो रेजिस्टेंस है, अब हमने देखिए रेजिस्टेंस और MOV दोनों लगा दिया, लेकिन अब हम इसको जलाएंगे तो अब भी जलेगा ये। ये देखिए, मैं अब इसको DOB को जला के दिखाता हूँ। ये देखिए अब भी जल रहा है। अब इसका काम क्या होगा, इसका काम होगा कि यहाँ पर जैसे कि ये आपका लगा हुआ है साढ़े तीन सौ वोल्टेज का, तो यहाँ पर अगर साढ़े तीन सौ वोल्टेज आएगी तो क्या होगा, ये MOV शॉर्ट हो जाएगा और रेजिस्टेंस जो है हमारी ख़राब हो जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसका जो मेन काम है वो जो लॉन्ग टाइम जो सर्किट चलते हैं उनके अंदर इसको यूज करा जाता है, लेकिन आपका DOB ही तीन से तीन से चार महीने पहले ही ख़राब हो जाएगा, तो इसको लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। और आप मेरे को कमेंट में भी ज़रूर बताना कि इसका लगाने का कोई DOB के अंदर बेनिफिट है या नहीं है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।